Sir, what is 30A? की दिनुक सेखके जहां वो कनके मजब की शिक्षा के लिए कॉलिज खोल सकते हैं। ludzie मदर से सकते हैं। when Christians अपने मदर से चला सकते हैं। मजब की शिक्षा दे सकते हैं। कि सम्विधान के निर्माताएं को इस बात का बोद मोहती का है , कि सिन्नी जी अगर आप अपने धर्म की शिक्षा आपको नहीं मिलेगी तो आप में संसकार कहां से आएगे आप में फेत कहां से आएगा अब वेद क्या है पुरान क्या है कैसे जानेगी अगर आप शुका जाए आपको ये नहीं पढ़ना है और भारत में एक ऐसी सिविलाइजेशन जिसके पाँच हजार साल का जो रिकिन डॉकुमेंटेशन है उसमें भारत का कोई भी आप दौर देख ले कभी भारत की सनातन संस्कृति के मानने वालों ने दुनिया के किसी देश पे हमला नहीं किया ये शब्द बलातकार हमारी सनस्कृति का हिस्सा नहीं था ये घूमट ये घूमट इसले नहीं था कि हमारे या था हमको गलत नरेटिव दिया क्या ये भारत के अंदर जब मुगल शाचत आये उनका एक ही एजंडा था कि जितने गहर मुस्लिम औरते हैं उनका रेप करके उनकी नसलों को सुधर लाए ये बलातकार शब्द हमारे साहित का हिस्सा नहीं था ये तलाख शब्द हमारे साहित का हिस्सा नहीं था हमारी परंपरा और संस्क्रिटी में साथ फेरे जीवन भर के लिए जाते हैं इसलाम में शादी is a contract between two people इस अ बिजनिस आपने शादी मुस्ते की और शादी करने के कुछ दिन के बाद आपको लगा कि मैं रहना नहीं चाहती तो बिजनिस contract है आपने contract cancel कर दिया तो article 30A भारत के सम्विधान से हटना चाहिए इस देश के 90 से 95 करोड हिंदुओं को उनका शाष्ट्र क्या कहता है उनका वेद क्या कहता है इसकी छिक्षा की इजाजब देनी चाहिए और मंदिरों के उपर जो हिंदु पैसा चढ़ाते हैं ये भी एक law है जो नहीं पता देश को भारत के जितने भी मंदिर है उस पे जो पैसा चढ़ता है वो सरकार के खजाने में चला जाता है और भारत के मजारों के उपर जो पैसा चढ़ता है जो गुर्दौरों में पैसा चड़ता है वो सारा का सारा पैसा उस धर्म के मानने वालों के पास चला जाता है सिर्फ भारत के हिंदूों का पैसा जो आप अयप्पा पे चड़ाती है जो महाकाल पे चड़ाती है जो वैशनोदेवी पे चड़ाती है वो पैसा सरकार ले लेती है तो अगर भारत के मंदरों के चड़ने वाले पैसे से भारत के लोग, हिंदू लोग, सनातनी लोग अपने विश्विध्याले खोलना चाहें कि हम सनातन की बारे में बताएंगे पुरानों को पढ़ाएंगे तो उसकी भी छूट नहीं है ये सम्विधान में दो धाराएं एंटी हिंदू हैं इनको समाथ होना चाहिए और मैंने कल भी गोशना की है कि अगले दो साल में इसके खिलाब भी में